हर तीन साल में अधिक मास एक बार आता है और हिंदु धर्ण में अधिक मास को महत्वूर्ण माना जाता है आज हम अधिक मास क्या होता है अधिक मास हर तीन साल में एक बार क्यों आता है और अधिक मास का क्या महत्व है किसके बारे में जानकारी लेने वाले है अधिक मास यह एक संस्कृत शब्द है, अधिक का अर्थ है अतिरिक्ट और मास का अर्थ है महिना, तो अधिक मास का मतलब होता है अतिरिक्ट महिना, एक स्ट्रामन्थ, अधिक मास को पुरुशत्म मास, संसर्प मास, मल मास और दोंडा महिना भी कहा जाता है, काल क्रम की दू इस अवधी में अंग्रे जी या ग्रेग्रियन केलेंडर के जनवरी से दिसंबर एक बारा महिने पूरे हो जाते हैं। इस अंतर में समानता लाने के लिए प्रतेक तीन साल बाद चंतर वर्ष में एक अतरिक महिना जोड़ा जाता है। जबकि विविन त्योहार चंतर वर्ष फर आधरित होते हैं। इस महिने में ब्रामनों को भोजन और दान भी दिया जाता है। स्री कृष्ण के पास भीजा। मल मास की बाद सुनने के बाद स्री कृष्ण ने अधिक मास का नाम बदल कर पुरुषत्तम मास रख दिया। कृष्ण ने ए भी कहा कि पुरुषत्तम मास का महत्व सबसे अधिक होगा। और जो लोग इस मास में पूजा, व्रत और दान करेंगे उन्हें पुन्य मिलेगा।